Hello दोस्तों, स्वागत है आपका JMK tech चैनल में। और आज हम बात करेंगे Data warning की प्रॉब्लम के बारे में। तो इसे कैसे सॉल्व किया जाएगा? फ्रेंड्स, आपका मोबाइल पुराना हो या नया हो या 2020 से पहले का 2019-18 का हो, ये प्रॉब्लम आती ही है। तो ये प्रॉब्लम हर मोबाइल में आती है फ्रेंड्स, और इसको सॉल्व करना है हमें सेटिंग में जाकर। तो अगर आपको नहीं पता है ये कैसे सॉल्व किया जाता है तो वीडियो को पूरा देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, मैं अपने मोबाइल की की स्क्रीन को आपको रिकॉर्डिंग करके दिखाऊंगा इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाता है। तो वीडियो को फ्रेंड्स पूरा देखना, स्किप बिल्कुल मत करना। तो चलिए फ्रेंड्स चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने अपने मोबाइल को ओपन किया और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा Data warning, और उसके बाद हमें चले जाना है सेटिंग में। और सेटिंग में जाने के बाद फ्रेंड्स हमें जाना है कनेक्शन में। मेरा A thirty S Samsung A thirty S mobile है, तो मैं जाऊँगा कनेक्शन में। और कनेक्शन के बाद फ्रेंड्स यहाँ नीचे आपको दिख रहा होगा डाटा यूजेस, तो यहाँ पे डाटा यूजेस में चले जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे दिख रहा है डाटा यूजेस, इसी में जाना है और इसको एक बार क्लिक कर देंगे और ये ओपन हो जाएगा। और देखिए क्लिक किया है मैंने, और उसके बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे Data warning जो आ रहा था उसी को, उसी प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। और उसके बाद फ्रेंड्स थोड़ा सा नीचे जाने के बाद यहाँ पे मोबाइल डाटा यूजेस फिर से दिख रहा होगा। और फ्रेंड्स ये सिम वन और सिम टू, तो मैं सिम टू में मुझे ये प्रॉब्लम आ रही है तो मैं सिम टू वाले को ओपन कर दूंगा यहाँ पे। और यहाँ पे फ्रेंड्स थोड़ी देर सर्च होने के बाद जितने भी आपके ऐप्स हैं जो जितना जितना डाटा यूज़ करते हैं अपने आप में वो यहाँ पे सारे आ जाएंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स जियो टीवी, यूट्यूब, जितने भी ऐप जो डाटा यूज़ करते हैं वो सारे यहाँ पे आ गए हैं। और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे फ्रेंड्स अपना मोबाइल डाटा को ऑन करके रखें, नहीं तो फ्रेंड्स अभी आपको दिख रहा होगा ऊपर कोई सेटिंग नहीं दिख रही है, तो मैं अभी डाटा ऑन कर दिया है यहाँ पे। और उसके बाद देखिए एक सेटिंग का ऊपर आइकन दिख रहा होगा सेटिंग का, उसी को क्लिक किया है मैंने। और उसको क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे Data warning का ऑप्शन दिख रहा है, इसे ऑन कर देंगे। और यहाँ पे फ्रेंड्स जो भी लिखा था उसको डिलीट करने के बाद यहाँ पे मैंने दस हज़ार पाँच टाइप किया है। और उसके बाद यहाँ पे एम बी था तो इसे जी बी में बदल देंगे।
और इसे ओके सेट कर देंगे। सेट के बटन पे जैसे ही क्लिक किया तो फ्रेंड्स देखिए ऊपर से Data warning का आइकन जो था वो चला गया है। ये देख लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे Data warning चला गया है और ये प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। तो आपने ये वीडियो पूरा देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक और शेयर ज़रूर करें फ्रेंड्स। धन्यवाद फ्रेंड्स।